फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Wi-Fi यूज़र्स को, जो कि आपका अगर Wi-Fi लगा हुआ है और उस Wi-Fi में जितने भी यूज़र कनेक्ट होते हैं उनकी स्पीड को कैसे लिमिट कर पाएँ आप। मतलब कि अगर आप चाहते हैं कि अगर चार पांच यूज़र आपके फ़ोन में कनेक्ट हो जाते हैं आपके मतलब Wi-Fi से, और उसके बाद आप चाहते हैं कि उसको उतनी ज़्यादा स्पीड ना मिले ताकि आपके स्पीड में दिक्कत ना हो, तो वो मैं बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में या कंप्यूटर में किसी में भी अपने Wi-Fi का जो Wi-Fi राउटर का एक आईपी होता है वो ओपन कर लेना है। मेरे Wi-Fi का जो आईपी है वो है one nine two dot one six eight dot zero dot one. ज़्यादातर सभी का यही होता है, लेकिन आपको अगर जानना है आपका क्या है तो आपको अपने Wi-Fi राउटर के पीछे या अपने Wi-Fi राउटर के बॉक्स वगैरह पे देखना होगा। ठीक है फ्रेंड, देख सकते हैं ये चालू हो चुका है। यहाँ पे जो है फ्रेंड्स यूज़र नेम और पासवर्ड मांगता है। नॉर्मली यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट एडमिन और एडमिन होता है यूज़र नेम और पासवर्ड, लेकिन अगर आपने कुछ अलग चेंज किया या कंपनी ने कुछ अलग दिया है तो वो डब्बे पे मेंशन होगा, वो आप यहाँ पे फिल कर लीजिएगा। मैंने अपना यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पे फिल कर लिया है फ्रेंड्स, देख सकते हैं ये आप लॉगिन हो गए हैं। ये जो है मैं फ्रेंड्स tp link के बारे में बता रहा हूँ, ये बाकी राउटर पे भी काम करेगा, बस उसकी सेटिंग्स जो है वो थोड़ी अलग होंगी। देख सकते हैं यहाँ tp link का पेज जो ओपन हो गया। इसके बाद आपको यहाँ साइड में आना है वायरलेस पे। ठीक है फ्रेंड्स, ये वायरलेस अगर आपका कोई और d link का राउटर है कुछ और है तो उनमें सेटिंग्स अलग हो सकती हैं। अब वायरलेस में आ गए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप वायरलेस स्टैटिस्टिक, यहाँ पे फ्रेंड्स आप आएंगे तो आप देखेंगे कि आपके इसमें Wi-Fi में कितने कनेक्टेड हैं। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे रिफ्रेश करके आपको जितने भी कनेक्टेड यूजर होंगे वो दिखाई देंगे। फ़िलहाल तो मैं ही कनेक्टेड हूँ क्योंकि मैंने बाकियों को ब्लॉक कर रखा है। आपको दिखाता हूँ मैंने एक किसी की स्पीड भी लिमिट कर रखी है वो कैसे की हुई है। आपको सबसे पहले जाना है फ्रेंड DHCP। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अंदर आने के बाद देख सकते हैं ये जो DHCP है फ्रेंड्स, ये देखिए स्टार्ट IP जो है फ्रेंड्स लास्ट में 100 और एंड 199, मतलब जो भी कनेक्ट होंगे पासवर्ड के थ्रू उनका आईपी इन्हीं में से कोई ना कोई आता रहेगा। जैसे लास्ट में 101 हो जाएगा, 102 हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो उनका एक एड्रेस कंफर्म कर रहे हैं, रिजर्वेशन करना है ताकि उनका जो हमेशा जब भी वो कनेक्ट हो वही आईपी रहे। तो 100 नहीं आपको करना है, आपको करना है लास्ट में 41। देख सकते हैं यहाँ पे ip address है 41। फ्रेंड्स आपको मैं बताता हूँ क्या करना है। आपको सबसे पहले DHCP में आके एड्रेस रिजर्व करना है उनका। देख सकते हैं यहाँ ऐड न्यू करेंगे, जो ip address मैं आपको बता रहा हूँ वही डालिएगा, one nine two dot one six eight dot four zero.
देख सकते हैं फ्रेंड्स आपके स्क्रीन के सामने जो ip address है यही डालिएगा या फिर चालीस से ऊपर कोई और। ठीक है फ्रेंड्स, और ये जो मैक एड्रेस है इसमें मैक एड्रेस आएगा उस आदमी का, और यहाँ पे जो इसे इनेबल कर देना है आपको। फ्रेंड्स मैक एड्रेस कहाँ से आएगा वो बताता हूँ, पहले आपको बता दूँ ये मैक एड्रेस और ip address फिल करके आप सेव कर लीजिएगा तो वो सेव हो जाएगा एड्रेस। आपको ये मैक एड्रेस मिलेगा यहाँ वायरलेस और वायरलेस स्टैटिस्टिक में जो भी कनेक्ट होगा उसका यहाँ पे मैक एड्रेस दिखाई देगा, देख सकते हैं ये वाला। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतना करने के बाद आपको क्या करना है फिर आगे मैं बताता हूँ। आपको जाना है यहाँ बैंडविड्थ कंट्रोल, देख सकते हैं फ्रेंड्स ये बैंडविड्थ कंट्रोल है, और इसके अंदर आने के बाद सबसे पहले तो आपको अपना बैंडविड्थ जो है इनेबल कर देना है, देख सकते हैं यहाँ पे। और ये जो इंग्रेस बैंडविड्थ है फ्रेंड्स ये अपलोडिंग स्पीड है, इंग्रेस जो है डाउनलोडिंग स्पीड है। आपको यहाँ पे अपना मैक्सिमम रख लेना है जो कि आपका प्लान स्पीड है, यहाँ पे वो रखना है। और उस बंदे का जिसका आपको यूज़र, उस यूज़र का जिसको आपको लिमिट करना है, कम करनी है स्पीड, उसके लिए आपको यहाँ पे ऐड न्यू पे आना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, और यहाँ पे वो वाले आईपी फिल करना होगा जो आपने रिजर्व किया था डीएचसीपी रिजर्वेशन में जाके। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे उस तरीके से आप कर दीजिएगा फोर फाइव या जो भी है, बस ये डालना है आपको और कुछ भी फिल नहीं करना है यहाँ पे। और यहाँ पे जो स्पीड आपको रखनी है उसकी मान लीजिए मिनिमम यहाँ सौ रखिएगा और मैक्सिमम आप जितनी स्पीड देना चाहते हैं, मान लीजिए आप उसे एक एम बी पी एस देना चाहते हैं तो एक हज़ार चौबीस, ये एक हज़ार, ये इंग्रेस हो गई अपलोडिंग, ये हो गई डाउनलोडिंग। मैक्सिमम आप उसे डाउनलोडिंग मान लीजिए दो एम बी देना चाहते हैं तो दो हज़ार अड़तालीस, ऐसे करके आप सेव कर दीजिएगा। फ़िलहाल देख सकते हैं फ्रेंड्स मैंने दो आई पी सेव कर रखे हैं यहाँ, इन दोनों की जो मैंने स्पीड लिमिट कर रखी है। इंग्रेस में देखेंगे मैंने इनकी पाँच एम बी पी एस एक की कर रखी है, एक की वन एम बी पी एस कर रखी है। और डाउनलोडिंग स्पीड भी आप देखेंगे फ्रेंड्स मैंने एक की पाँच एम बी कर रखी है और एक की पाँच सौ बारह के बी कर रखी है। तो फ्रेंड्स ऐसा करके आपको सिर्फ यहाँ पे इन्हें इनेबल कर देना है, यहाँ से इन्हें टिक लगाना है और फिर इनेबल कर देना है। मैं आपको शॉर्ट में पूरा तरीका फिर से बताता हूँ फ्रेंड्स क्या करना है। आपको सबसे पहले जिस भी यूज़र का आपको लिमिट करना है उसको डी एच सी पी में जाके एड्रेस रिजर्व करना है इस तरीके से। यहाँ से फ्रेंड्स उसका एड्रेस रिजर्व हो जाएगा। यहाँ ऐड न्यू में जाके, ऐड न्यू में आपके पास मांगेगा वो ip address और MAC address. IP address friends आपको कुछ अलग डालना है, जो नॉर्मली यूज़र कनेक्ट होते हैं वो वाला नहीं डालना है, नहीं तो हर बार उसका ip address दूसरा आएगा। आपको मैं बता देता हूँ क्या डालना है, one nine two dot one six eight dot zero dot four one या फोर टू, आप ऐसे कोई सा डाल सकते हैं। फोर की लाइन में डालना है आपको। फिर ये स्टेटस को इनेबल कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से हो जाएगा एड्रेस रिजर्व हो जाएगा यहाँ से। फिर आपको आना है बैंडविड्थ कंट्रोल में, आपको ये जो बैंड इनेबल बैंडविड्थ कंट्रोल है ये कर देना है। इंग्रेस में अपनी मैक्सिमम, इंग्रेस में अपनी मैक्सिमम स्पीड डाल देनी है जितनी आपका प्लान है। उसके बाद आपको यहाँ ऐड न्यू में आना है नीचे रूल्स में, देख सकते हैं फ्रेंड्स बैंडविड्थ कंट्रोल रूल्स होता है यहाँ पे। इसके ऐड न्यू में आके आपने जो भी रिजर्व किया था ip address वो यहाँ पे जस्ट फिल करना है और यहाँ पे अपनी स्पीड लगा देनी है जो भी आपको उनका देना है, और फिर यहाँ पे सेव कर देना है, उनकी स्पीड उतनी लिमिट हो जाएगी फ्रेंड्स।
तो आशा करता हूँ आप समझ गए हैं फ्रेंड्स। इतना करने के बाद आपका जो भी स्पीड है आप आसानी से लोगों को लिमिट कर पाएंगे। फ्रेंड्स, इस वाली वीडियो में थोड़ा टूल्स वगैरह नहीं अवेलेबल थे मेरे पे, जल्दबाजी में वीडियो डाल रहा हूँ क्योंकि बहुत दिन हो गए वीडियो डाले हुए, तो थोड़ी अच्छी एडिटिंग नहीं हो पाएगी, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, कोई चार्ज नहीं लगता, बिल्कुल फ्री सर्विस है। आप देखेंगे और भी बहुत सारी काम की वीडियोज़ मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं।